नमस्कार, मैं हूं पल्लवी और स्वागत है आपका बॉलीवुड स्पेशल में। जीवन का प्यार है बेटियां, माता पिता का दुलार है बेटियां। डॉटर्स डे पर आज देश भर में यही दिन मनाया जा रहा है और इस मौके पर बॉलीवुड सेलिब्रिटीज ने भी काफी खास तरीके से ये दिन मनाया और बेटियों पर खुलकर प्यार बरसाया है। अक्षय कुमार, कपिल शर्मा और तमाम ऐसे बड़े सेलिब्रिटीज ने अपनी बेटियों पर जमकर प्यार बरसाया और उनकी फोटो सोशल मीडिया पर शेयर की। आपको बता दें कि तमाम सेलिब्रिटीज अपनी बेटियों के ऊपर प्यार लुटाते हुए इंस्टाग्राम पर तो जरूर ही देखे गए हैं, जहां उन्होंने अपनी बेटियों के साथ अपनी स्पेशल बॉन्डिंग और स्पेशल फोटोज को शेयर किया है। और खास तौर पर ये फोटोज देखकर फैंस के भी रिएक्शंस आ गए और फैंस को इन मदर डॉटर और फादर डॉटर की जो केमिस्ट्री है काफी पसंद आई। आपको बता दें कि हाल ही में सोहा अली खान, कपिल शर्मा, आलिया भट्ट और अक्षय कुमार ने शिल्पा शेट्टी समेत सभी ने अपने पेरेंट्स के साथ एक स्पेशल फोटो शेयर की। इस दौरान शिल्पा शेट्टी, नीतू कपूर जैसे तमाम सेलिब्रिटीज ने इस मौके पर सोशल मीडिया पर अपनी बेटियों को बधाई भी दी। अपने जमाने की सुपरहिट एक्ट्रेस नीतू कपूर ने अपनी बेटी रिद्धिमा कपूर के साथ एक फोटो शेयर की और लिखा, हैप्पी डॉटर्स डे, एक मां के लिए सबसे कीमती उपहार। इसके जवाब में रिद्धिमा ने लिखा, आपके लिए बहुत प्यार। बॉलीवुड अभिनेता अक्षय कुमार वैसे तो हमेशा ही बच्चों को मीडिया के कैमरों से दूर रखते हैं, लेकिन इस खास मौके पर उन्होंने भी अपनी बेटी नितारा के साथ एक तस्वीरें शेयर की है। एक कोलाज बनाकर अक्षय ने तस्वीरें शेयर की। बॉलीवुड एक्ट्रेस शिल्पा शेट्टी ने भी अपने बेटे के साथ तस्वीरें शेयर की और समीक्षा के साथ एक प्यारा सा वीडियो शेयर किया। ये वीडियो गणेश उत्सव के दौरान का है और इस वीडियो के साथ ही शिल्पा ने सभी को डॉटर्स डे की शुभकामनाएं दी है। तो वहीं कॉमेडियन कपिल शर्मा ने अपनी प्यारी सी बेटी अनायरा की कुछ प्यारी तस्वीरें शेयर की और इस खास दिन की बधाई भी दी। टीवी एक्ट्रेस सोहा अली खान और शर्मिला ने भी एक दूसरे के साथ फोटोज पोस्ट की हैं। साथ ही तीन जनरेशन की फोटो शेयर की गई। साथ ही लिखा कि एक बेटी आपको गोद को बढ़ा सकती है। एक्ट्रेस सोनी राजदान ने अपनी बेटियों आलिया भट्ट और शाहीन की तस्वीरों को और वीडियो को इंस्टा पर शेयर किया है। इसके साथ ही उन्होंने कैप्शन में लिखा, भगवान केवल ये जानता है कि मैं आप दोनों के बिना क्या करूंगी। Happy daughters day.
और नेटफ्लिक्स के सबसे popular show Money Heist season five volume two का फ़र्स्ट लुक लोगों में खूब एक्साइटमेंट पैदा कर रहा है। भले ही मनी हाइस्ट सीजन फाइव को वॉल्यूम टू आने में अभी थोड़ा वक्त है, लेकिन आपको बता दें कि शनिवार को ऑनलाइन इवेंट में स्टार अल्वारो मोर्टे ने सीरीज़ में प्रोफेसर की भूमिका निभाते हैं, जो कि उन्होंने हमें हिंट दे दिया है। उन्होंने स्पेनिश सीरीज़ के लॉन्च को लेकर पाँच एपिसोड की पहली झलक दिखाई, जब मनी हाइस्ट सीज़न फाइव का प्रीमियर सितंबर में नेटफ्लिक्स पर हुआ था। Money Heist season five volume two के फ़र्स्ट लुक में नेटफ्लिक्स ने जो खुलासा किया है, उसके बाद से लोग इसका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। बता दें कि मोटे के अलावा प्रोफेसर के रूप में मनी हाइस्ट सीज़न फाइव के कलाकारों में टोक्यो के रूप में उर्सला कोरबेरो और लिस्बन के रूप में इस्टिजियार एंटोनियो रियो के किरदार में मुगुएल हेरान, डेनवर के रोल में जेम लॉरेंट और स्कॉटहोम के किरदार में तमाम ऐसे सेलिब्रिटीज यहाँ पर नज़र आए। साथ ही आपको बता दें कि बात करें पर्दे के पीछे की तो जुलूस और Cristina Lopez Faraz Money Heist के निर्माता हैं और साथ ही Javier Gomez Standard Money Heist season five के मेन राइटर हैं। इसके अलावा Money Heist season five volume two India के साथ साथ दुनिया भर में नेटफ्लिक्स पर तीन दिसंबर को स्ट्रीम किया जाएगा। और टीवी रियलिटी शो Khatron ke Khiladi सीज़न 11 की जीत का ताज एक्टर Arjun Bijlani के सर पर सज चुका है। बता दें कि Arjun Bijlani के सर पर यह सेहरा काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। वहीं एक्ट्रेस दिव्यांका त्रिपाठी इस शो की फ़र्स्ट रनर अप घोषित हुई। इस शो के Winner Arjun Bijlani को न सिर्फ़ कैश प्राइज बल्कि स्विफ्ट कार भी गिफ्ट की है। और इस दौरान आपको बताते चले कि टीवी रियलिटी शो Khatron ke Khiladi सीज़न 11 के विनर और अन्य कंटेस्टेंट्स को इस शो में कितनी प्राइज मनी मिली है। तो बताते चलें कि Khatron ke Khiladi सीज़न 11 के विनर को बतौर प्राइज मनी 40 लाख रुपए मिले हैं। और आइए अब आपको बता दें कि शो Khatron ke Khiladi सीज़न 11 के अन्य कंटेस्टेंट्स को प्रति एपिसोड कितनी फ़ीस मिलती है। तो बता दें कि शो के दो कंटेस्टेंट राहुल वैद्य और दिव्यांका त्रिपाठी को इस शो के लिए प्रति एपिसोड सबसे ज़्यादा फ़ीस ऑफ़र की गई थी। खबरों की माने तो जहाँ राहुल वैद्य को 15 लाख प्रति एपिसोड तो वहीं दिव्यांका त्रिपाठी को 12 लाख प्रति एपिसोड तक बतौर फ़ीस ऑफ़र की गई। साथ ही आपको बता दें कि दिव्यांका त्रिपाठी का नाम टीवी इंडस्ट्रीज़ की हाईएस्ट पेड एक्ट्रेस में आता है। तो वहीं Khatron ke Khiladi सीज़न 11 की बात करें तो विनर रहे Arjun Bijlani को प्रति एपिसोड 10 लाख रुपए की फ़ीस ऑफ़र हो गई थी। इस दौरान शो के अन्य कंटेस्टेंट्स की अगर बात करें तो अभिनव शुक्ला को प्रति एपिसोड 8 लाख रुपए दिए जा रहे थे, जबकि विशाल आदित्य सिंह को 7 लाख, निकी तंबोली को 7 लाख, अनुष्का सेन को 6 लाख, सौरभ राज जैन को 5.5 लाख और आस्था गिल को ढाई लाख, महल चहल को दो लाख, सना मकबूल को दो लाख प्रति एपिसोड ऑफर किए जाने की खबर सामने आई। टाइगर श्रॉफ और कृति सेनन स्टारर पूजा एंटरटेनमेंट की फिल्म गणपत 23 दिसंबर 2022 को रिलीज होने जा रही है और प्रोडक्शन हाउस में इस बार ये जानकारी साझा की और फिल्म के बारे में तमाम ऐसी अहम बातें भी बताई। फिल्म को विकास बहल द्वारा निर्देशित किया गया है और पिछले महीने ही टाइगर श्रॉफ ने गणपत का एक टीजर फैंस के साथ शेयर किया था। इस टीजर में टाइगर एंग्री लुक में नजर आ रहे थे और बताते चलें कि जो वीडियो अब सामने आया है, वीडियो में उन्हें हाथों में बॉक्सिंग हैंड रैप लपेटते हुए देखा जा सकता है। टाइगर ने इंस्टाग्राम पर टीजर शेयर करते हुए बताया कि गणपत 23 दिसंबर 2022 को रिलीज होने जा रही है। उन्होंने पोस्ट शेयर करते हुए लिखा था कि उसकी हटेगी तो सबकी फटेगी, आरा ले गणपत तैयार रहना। ये फिल्म फिल्म दो का हिस्से में दो हिस्सों में रिलीज की जाएगी और टीजर में आप देख सकते हैं कि टाइगर का लुक भी काफी जबरदस्त रखा गया है। प्रिंटेड शर्ट में टाइगर हाथ में लाल रंग का कपड़ा लपेटते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही उनका ये अंदाज काफी हटके होने वाला है और ये साफ हो चुका है कि वो कितने गुस्से में हैं। फिल्म में लीड एक्ट्रेस के लिए कृति सेनन अपना किरदार निभा रही हैं और इसके साथ ही इसमें अब वो एक्शन करती भी नजर आएंगे। साथ ही बताते चले कि टाइगर और कृति की जोड़ी पहले भी हीरोपंती जैसी फिल्म में नजर आ चुकी है और दोनों की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री को काफी पसंद भी किया गया था। ऐसे में उनके जो किरदार हैं उनका नाम भी रिवील हो चुका है और वो जस्सी नाम की लड़की का रोल प्ले करेंगे। टाइगर की ये back to back action movie है और इससे पहले उनकी बागी, बागी टू, बागी थ्री, हीरोपंती रिलीज हो चुकी है। मुन्ना माइकल भी रिलीज हुई थी और ऐसे में आपको बता दें कि उनका धमाकेदार एक्शन इन तमाम फिल्मों में देखने को मिला और उम्मीद है कि गणपत में भी टाइगर ऐसे ही भरपूर एक्शन करते नजर आएंगे। और बिग बॉस तमिल की एक्स कंटेस्टेंट्स और एक्ट्रेस का कुछ समय पहले ही test east coast road Mahabalipuram में कार एक्सीडेंट हो गया। तो वहीं वो अपने दोस्तों के साथ ट्रिप पर जा रही थी कि इस दौरान उनकी कार सड़क के बीच बने एक डिवाइडर से टकरा गई। बता दें कि एक सड़क किनारे गड्ढे में उनकी कार जा गिरी है और इसके बाद उनके एक दोस्त वल्ली चेट्टी भवानी की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि याशिका गंभीर रूप से घायल हो गई हैं। डॉक्टरों ने बताया है कि उन्हें ठीक होने में कम से कम पांच महीने लगेंगे। तो वहीं अब याशिका की हेल्थ को लेकर एक बड़ा अपडेट सामने आया। एक्टर अशोक ने बीते दिन याशिका और उनकी फैमिली से मुलाकात की। साथ ही उन्होंने इंस्टाग्राम पर एक याशिका के साथ तस्वीर भी शेयर की है। इस तस्वीर में याशिका अपने पैरों पर खड़ी हुई नजर आ रही है। एक्टर अशोक ने लिखा है कि याशिका की हेल्थ में अब धीरे धीरे सुधार हो रहा है और वो जल्द ही पहले जैसी हो सकेंगे। हालांकि अशोक ने बाद में अपना ट्वीट डिलीट कर दिया और बता दें कि कार हादसे में याशिका बुरी तरह से घायल हो गई थी। एक्सीडेंट के बाद कार को गड्ढे में देखकर वहां से गुजरने वाले लोगों ने कार में फंसे तीनों लोगों को बचाने के लिए दौड़ पड़े। इस दौरान उन्हें गंभीर चोटें आईं और उन्हें इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। हालांकि लोगों ने याशिका की दोस्त वल्ली चेट्टी भवानी को बचाने के लिए पुलिस अधिकारियों की मदद का इंतजार करना पड़ा। इस दौरान कार में ही उनके दोस्त की मौत हो गई। याशिका आनंद तमिलनाडु की एक पॉपुलर मॉडल हैं और इसके बाद उन्होंने कवलाई वेदम, नोटा और दुरुवंगल जैसी फिल्मों में भी काम किया है। साथ ही आपको बता दें वो सपोर्टिंग रोल में नजर आई और उन्होंने इरुत्तु अरयल की मुराट्टू कुत्थु में एक अहम भूमिका भी निभाई थी। और इसी बीच रुक करें अगली खबर की ओर तो संजय भंसाली ने नेटफ्लिक्स के ग्लोबल फैन इवेंट में अपनी पहली सीरीज हीरा मंडी के लिए अपना विजन शेयर किया है। और मशहूर डायरेक्टर संजय लीला भंसाली ने हीरा मंडी के पीछे अपनी प्रेरणा को लेकर बात की है। नेटफ्लिक्स के लिए उनकी पहली सीरीज का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। साथ ही संजय की सीरीज स्वतंत्रता से पहले के भारत को दिखाएगा। उसी वक्त कोठों में प्यार, विश्वासघात, उत्तराधिकार और राजनीति के बारे में ये फिल्म होगी। ये सीरीज काफी शानदार होने वाली है और अपनी जर्नी और हीरा मंडी के बारे में बताते हुए संजय लीला भंसाली ने कहा, मुझे याद है जब मैं चार साल का बच्चा था और मेरे पिता मुझे एक शूटिंग पर ले गए थे और उन्होंने कहा था कि तुम यहाँ बैठो और मैं अपने दोस्तों से मिलकर आता हूँ। मैं स्टूडियो में ही था, वहां मुझे बहुत अच्छा लगा और एक स्कूल, खेल का मैदान, चचेरे भाई का घर या दुनिया में किसी भी जगह से ज्यादा मुझे लगा कि ये सबसे खूबसूरत जगह है। जब मैं 25 साल पीछे मुड़कर देखता हूँ तो मुझे लगता है कि ये मेरे लिए बहुत कीमती है, क्योंकि आपको एक फिल्म बनाने का मौका पाने के लिए धन्य होना पड़ता है और इसीलिए मैं स्टूडियो से चिपक जाता हूं, क्योंकि स्टूडियो का फर्श सबसे जादुई होता है। मेरा मंदिर, यही मेरा सब कुछ है। इसके अलावा संजय लीला भंसाली ने आगे कहा कि हीरा मंडी एक ऐसी चीज थी जो मेरे दोस्त मोइन बेग ने 14 साल पहले मुझे 14 पेज की कहानी के रूप में दी थी और आखिरकार जब हमने इसे नेटफ्लिक्स के सामने पेश किया तो उन्होंने इसे काफी पसंद किया है। उन्हें लगा कि इसे बनाया जाना चाहिए।
और इसके साथ ही ये भी एक बड़े लेवल की सीरीज है जिसमें आप सभी को दरबारियों की कहानी दिखाई जाएगी। वो संगीत, कविता और नृत्य और जीने की जो कला रखते थे। ये मुश्किल है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि इस बार हम शानदार रंग लेकर आएंगे। और बच्चन बहू ऐश्वर्या राय बच्चन ने बॉलीवुड में खुद को स्थापित करने के लिए एक लंबा सफर तय किया है और आज लाखों लोग उनके दीवाने हैं। वहीं साल 2017 में बॉलीवुड में उन्होंने अपनी 20 साल के करियर बॉलीवुड में पूरे कर लिए थे। इस मौके पर दिग्गज एक्ट्रेस रेखा ने ऐश्वर्या की जमकर तारीफ की और एक खत लिखा। इस खत में उन्होंने ऐश्वर्या को बधाई दी और उनके करियर की उपलब्धियों का जिक्र करते हुए काफी तारीफ भी की। इस चिट्ठी में रेखा ने ऐश्वर्या को आराध्या की अम्मा कहकर भी बुलाया था। दरअसल काफी कम लोग जानते हैं कि रेखा और ऐश्वर्या के बीच एक खास रिश्ता है। दोनों एक दूसरे को काफी पसंद भी करती हैं और आपको बता दें कि दोनों एक दूसरे को काफी मानती हैं। रेखा और ऐश्वर्या रेखा को ऐश्वर्या माँ कहकर भी बुलाती हैं। रेखा ने इस चिट्ठी में लिखा था कि तुम्हारे जैसी महिला उस नदी की तरह होती है जो बगैर किसी बनावट के आगे बढ़ते रहना चाहती है। वो अपनी मंजिल पर इस इरादे के साथ पहुंचती है कि वो अपनी पहचान खोने नहीं देगी। उन्होंने ये भी लिखा कि भले ही लोग ये भूल जाएं कि तुमने क्या कहा, तुमने क्या किया, लेकिन लोग कभी ये नहीं भूल पाएंगे कि तुमने लोगों को कैसा एहसास कराया। तुम अपने आप में संपूर्ण हो, तुम्हें किसी को कुछ भी साबित करने की कोई जरूरत नहीं। रेखा ने इसमें यह भी लिखा कि बेबी, तुमने एक बहुत लंबा सफर तय किया है। इस सफर में कई रुकावटों को पार किया और फिर ऊंचाइयों तक पहुंची हो। तुमने अभी तक सभी रोल बेहतरीन तरीके से निभाए हैं और आराध्या आराध्या की मां बनने का जो तुम्हारा किरदार है वो मुझे सबसे ज्यादा पसंद आता है। तुम्हारे लिए बेइंतहा खुश हूं और दुआ करती हूं। बहुत सारा प्यार, जीते रहो रेखा मां। और अपने समय के सबसे फेमस स्टार रहे गोविंदा के बेटे अब हर्षवर्धन भी बाकी स्टार पुत्रों की राह पर चलते हुए जल्दी ही अपना बॉलीवुड डेब्यू कर सकते हैं। सूत्रों की माने तो हर्षवर्धन काफी समय से इस डेब्यू के लिए तैयारी करने में जुटे थे और अब आकाश गहरवार गोविंदा के कजन हैं। साक्षात्कार में बात करें तो आकाश ने कहा कि आप लोग जल्द ही हर्षवर्धन के डेब्यू के बारे में सुनेंगे। यही नहीं बल्कि उसने हाल ही में एक फोटो शूट भी करवाया है जिसे गोविंदा जी ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर किया। वो अपने ऊपर काम कर रहा था क्योंकि पहला इंप्रेशन बहुत मायने रखता है। साथ ही आपको बता दें कि हर्षवर्धन का तगड़ी तैयारी करने का ये कारण तो होगा ही, वो बॉलीवुड के एक कंपेटिटिव माहौल में खुद को एस्टैब्लिश करना चाहते हैं। साथ ही अब उनके ऊपर बहन का फ्लेयर भी उनके लिए सबक हो सकता है। साथ ही दरअसल कुछ समय पहले ही गोविंदा की बेटी टीना ने भी बॉलीवुड में अपनी किस्मत आजमाई थी, पर वो बुरी तरह से फेल हुई। इस कारण हर्षवर्धन दोगुनी मेहनत कर रहे हैं ताकि पब्लिक का प्यार उन्हें मिल सके। स्टार पुत्र होने के कारण फायदे तो होते हैं, पर नुकसान भी बहुत है। इन पर एक प्रकार का सफलता पाने का प्रेशर होता है और ये चाहे जितनी कोशिश कर ले, लेकिन अपनी पिता से तुलना रोक नहीं पाते। गोविंदा का स्टारडम और उनकी डांसिंग स्किल्स किसी से छुपी नहीं है और जाहिर है कि ऐसे में अब हर्षवर्धन पर भी सफलता पाने का प्रेशर तो होगा ही। साथ ही डांस के मामले में भी वो कदम कदम पर जज किए जाएंगे। इस बीच गोविंदा ने अपने बेटे की फोटो के साथ इंस्टाग्राम पर एक इमोशनल नोट भी शेयर किया है। ये नोट बता रहा है कि वो अपने बेटे की मेहनत को देखते हुए उसके उज्जवल भविष्य के लिए आश्वासन दे रहे हैं। अब बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान और गौरी खान बॉलीवुड के मोस्ट अडोरेबल कपल में से एक है और अब शाहरुख खान मुस्लिम है और उनकी पत्नी गौरी पंजाबी, पर दोनों का प्यार दुनिया के लिए किसी मिसाल से कम नहीं है। शाहरुख खान ने 1988 में पहली बार गौरी से वो मिले और पहली ही नजर में अपना दिल हार बैठे। उनकी दीवानगी इस हद तक थी कि एक बार तो वो गौरी के लिए एक पत्रकार पर तलवार तक चला चुके हैं। बता दें कि शाहरुख ने 25 अक्टूबर 1991 को गौरी के साथ शादी की थी, जिसके बाद वो मुंबई में अपना करियर बनाने के लिए आ गए। शाहरुख ने कहा कि उन्नीस सौ तिरानवे में जब उनकी फिल्म कभी हाँ कभी ना आई थी तो एक पत्रकार ने उनकी एक्ट्रेस के साथ उनके अफेयर की खबर छाप दी थी, जिसको लेकर उनकी पत्नी गौरी खान काफी परेशान हो गई और उन्हें लगने लगा कि उन्होंने शाहरुख से शादी कर कर कोई गलती तो नहीं कर ली। पर इसके बाद शाहरुख को काफी गुस्सा आया। उन्होंने बताया कि मेरे ससुर एक सेना अधिकारी थे, पंजाबी शादियों में जैसे करते हैं उसी तरह उनके ससुर ने भी गौरी की रक्षा के लिए एक तलवार दी थी। मुझे लगा कि ये एक अच्छा हथियार है जिसे भारतीय सेना ने मंजूरी दे रखी है और मैं उस तलवार को लेकर, जो कि एक कटार की तरह थी, उसे खबर लेने वाले लिखने वाले पत्रकार के घर पहुंचा और पत्रकार के पैरों पर वार कर दिया और उसे धमकी देकर वापस आया कि कभी हाँ कभी ना के सेट पर आ गया। शाहरुख ने बताया कि इस घटना के एक दिन बाद कुछ पुलिस वाले सेट पर आ गए और उन्हें थाने ले गए। इस दौरान उन्हें सिर्फ एक कॉल ही करने की इजाजत दी गई। शाहरुख ने इसका इस्तेमाल भी उसी पत्रकार को धमकाने के लिए किया और कहा कि अब तो मैं जेल भी चला गया हूं, अब अगर निकला तो तेरे को काट दूंगा। हालांकि बाद में अभिनेता नाना पाटेकर ने उन्हें जेल से छुड़ाया था और साथ ही आपको बता दें कि जो कि फिल्म में उनके साथ काम भी कर रहे थे।
और इस बात में कोई दो राय नहीं कि बॉलीवुड में शादियां चलना आसान नहीं होता। यहाँ आए दिन कपल्स के ब्रेकअप सुनने में आते हैं। ऐसा ही माहौल में लारा दत्ता और महेश भूपति की जोड़ी थोड़ी अलग है। शादी के 11 साल बाद भी दोनों की आपसी समझ और समर्पण देखते ही बनता है। अच्छे पति पत्नी होने के साथ ही दोनों अच्छे माता पिता भी हैं। बेटी सायरा के जन्म के बाद आज तक दोनों ने उसे मिलकर और पूरा समय देकर पाला है। यही नहीं बल्कि लारा ने उनकी बेटी के जन्म के पहले पति महेश से एक वादा भी किया था, जो दोनों आज तक निभा रहे हैं। इंटरव्यू में लारा ने पुराने दिनों को याद करते हुए कहा कि उन्होंने बेटी के जन्म के पहले पति महेश भूपति से वादा किया था कि दोनों में से एक पेरेंट हमेशा ही बच्चे के साथ रहेगा। आज 10 साल होने के बाद भी दोनों ये वादा निभा रहे हैं और एक समय पर एक ही पेरेंट काम के सिलसिले में बाहर जाता है और दूसरा टाउन में रहकर बच्चों की देखभाल करता है। लारा दत्ता और टेनिस प्लेयर महेश भूपति की शादी साल 2011 फरवरी में हुई थी। उनकी पहली संतान सायरा का जन्म अगले ही साल यानी 2012 में जनवरी में हो गया था। बेटी सायरा के जन्म के पहले ही दोनों ने सोचा था कि वो एक समय पर प्रोजेक्ट्स के लिए बाहर नहीं जाएंगे और आज तक वो इस नियम का पालन करते आ रहे हैं। जब महेश को टूर पे जाना होता है तो लारा बेटी के साथ रहती हैं और जब लारा शूटिंग के लिए बाहर जाती हैं तो महेश बेटी को अकेला नहीं छोड़ते। लारा दत्ता सोशल मीडिया पर काफी एक्टिव रहती हैं और आए दिन अपनी बेटी और पति के साथ फोटोज भी शेयर करती रहती हैं। इन्हीं फोटोज से ही उनके बीच की बॉन्डिंग और डेडिकेशन साफ दिखाई पड़ती है। और इसी के साथ ही फिलहाल के लिए बॉलीवुड स्पेशल में इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे बॉलीवुड की और चटपटी गॉसिप के साथ।